Hello guys, my name is Kuldeep and welcome to Study Funda. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे अमेज़न के बारे में, बिकॉज अमेज़न ने एक प्रोडक्ट निकाला है जिसका नाम है एस्ट्रो के बारे में। तो इसके लिए मतलब इसके खिलाफ एक कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई है, बिकॉज जैसे कि इसमें है कि अमेज़न का जो एस्ट्रो नाम का रोबोट है वो एक व्हील रोबोट है, मतलब मूविंग रोबोट है। सेम लाइक जैसे कि आपने सुना होगा एलेक्सा के बारे में, तो सेम इसमें यह है कि एलेक्सा की तरह ही काम करे, बट इसमें यह भी है कि इसमें एक कैमरा है जिसकी वजह से वो कुछ वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, मतलब वो देख सकता है अपने पूरे घर को। तो इससे ना प्राइवेसी का इशू जो है वो खड़ा हो गया, तो इसी वजह से ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल होगा ये इशू इसमें करंट अफेयर में है। तो इसके बारे में हम थोड़ा जानेंगे इस वीडियो में। चलिए इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जैसे इससे पहले आप जानेंगे, इससे पहले हमें देखना पड़ेगा कि रोबोट क्या होता है, मतलब आखिर रोबोट किसको बोलते हैं। तो रोबोट है मतलब रोबोट एक तरह का मतलब मशीन को ही हम रोबोट बोलते हैं। वह ऑटोमेटिकली ऑपरेटिव मशीन, मतलब कुछ भी एक जैसी मशीन जो ह्यूमन, जो हमारे जो मनुष्य का जो ह्यूमन का जो काम है ना उसको और ज़्यादा ईजी कर दे, उसी को मशीन या रोबोट बोलते हैं। लाइक टीवी, फ्रिज या कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप हो गया या व्हीकल हो गया। मतलब पहले अगर तो ये सब चीज़ें एक मशीन है तो वही उन्हीं को ऑटोमेटिक सब काम है। तो रोबोट इसी तरह के वो टाइप होते हैं। तो इन सब चीज़ों में एक कैपेबिलिटी होती है उस जो टफ काम को इजी वे में करने का। So it it has a capable of carrying out a complex series of action automatically, मतलब ऑटोमेटिकली वो जो कॉम्प्लेक्स सीरीज या जो कॉम्प्लेक्स जो काम होते हैं उसको काफ़ी ईजी वे में कर देते हैं। तो उन्हीं को हम रोबोट या मशीन बोलते हैं। तो ये इनके कुछ अलग अलग तरीके टाइप होते हैं। लाइक इंडस्ट्रियल रोबोट हो गए, इंडस्ट्रियल रोबोट में हो गए मतलब जैसे कहीं इंडस्ट्री है, अगर किसी एक काम को करने में जहाँ दस लोग लगते हैं तो वो मशीन के द्वारा या जो उस इंडस्ट्रियल रोबोट के द्वारा उसी काम को करने में एक मशीन का यूज़ करेगा और वो कम से कम समय में कर देगा, तो उनको इंडस्ट्रियल रोबोट बोलते हैं। मोबाइल रोबोट मतलब जो मूविंग रोबोट होते हैं, जो जो चल फिर सकते हैं, तो उनको मोबाइल रोबोट बोलते हैं। ह्यूमनॉइड हो गया मतलब कुछ इंसान की तरह दिखने वाले, जिनको कुछ इस तरीके के देखें तो उनको ह्यूमनॉइड रोबोट बोलते हैं। वो कुछ वो मूव कर सकते हैं, मतलब चीज़ों को वो उठा सकते हैं, चल सकते हैं, तो उनको ह्यूमनॉइड रोबोट बोलते हैं। इसके अलावा मिलिट्री रोबोट भी होते हैं जो आर्मी में, आर्मी वगैरह में यूज़ किया जाता है। लाइक जैसे कि ये है डीआरडीओ का दक्ष रोबोट है, तो इसको मिलिट्री में, आर्मी में यूज़ किया जा सकता है, यूज़ करते हैं इसको। तो ये इसका नाम याद रखना, डीआरडीओ का है, डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है जिसका नाम है दक्ष। तो इस चीज़ को भी याद रखना। इन तरह के इस टाइप के रोबोट को हम क्या बोलते हैं, मिलिट्री रोबोट बोलते हैं, ठीक है। तो इस इस चीज़ को याद रखना। तो अपने टॉपिक पर आते हैं। तो एस्ट्रो रोबोट है जिसको किसने डेवलप किया है, अमेजन कंपनी। तो आप सभी ना कभी ना कभी तो अमेजन से कुछ ना कुछ कोई एक प्रोडक्ट तो मंगाया होना, तो उसी अमेजन कंपनी ने ये एस्ट्रो रोबोट को डेवलप किया है।
Then Amazon has unveiled its Astro home robot, मतलब अमेजन ने इसको अनवील किया है जो कि एक होम रोबोट है, मतलब सेम एलेक्सा की तरह। एलेक्सा में क्या है, आप कमांड देते हैं तो एलेक्सा वर्क करती है, ये भी सेम ऐसे आप उसको कमांड दोगे वर्क करेंगे, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें डिफरेंट हैं एलेक्सा से, सेम because इसको, इसको इस तरीके से डिजाइन किया है कि जो जो कस्टमर हैं उनका टास्क और ज़्यादा ईजी वे में कर सके। Like it is with, with range of task like home monitoring, मतलब ये अपन जो, जो कस्टमर का जो घर है, ये जो कोई घर है उसको मॉनिटर कर सकते हैं, because इसमें कुछ फीचर अलग हैं। वो मतलब इसमें उस घर को मॉनिटर कर सकते हैं, keeping touch with the family, मतलब ये इंटरनेट से जुड़ा होता है तो उस होम को मतलब घर को मॉनिटर कर सकता है, और जो फैमिली अगर बाहर है तो उसको, उसको उस घर से कनेक्ट भी कर सकता है, टच कर सकता है। तो, तो इसी वजह से इसको, इसको जो कंपनी है, जो अमेजन कंपनी, उसको होम सिक्योरिटी डिवाइस की तरह इसको बोलती है, ठीक है। वो इसके इस तरीके से डिजाइन करता है, ये चल फिर सकता है पूरे घर में, keep a check on pets, मतलब जो भी घर में अगर पेट्स वगैरह हैं उनको भी देख सकता है, या कोई अनयूजुअल चीज़ हो रही है उस घर में उनके एब्सेंस में, उनको भी ये डिटेक्ट कर सकता है, because इसमें कैमरा भी है, इसमें रिकॉर्डिंग करने के लिए इस पे, और जो जिससे वीडियो रिकॉर्ड हो सकती है इस कैमरे के थ्रू, और इसमें रिकॉर्डर भी है, साउंड, साउंड भी इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो सेम ये जो एलेक्सा का जो, जो इंस्टू, जो एलेक्सा वाला जो डिवाइस है ना, वो इससे थोड़ा एक लेवल ऊपर है, तो ठीक है, तो इस चीज़ को याद, और इसी की वजह से इसमें ये इशू खड़ा हो गया, ठीक है। जैसे इसमें बताया कि इसमें एक पेरिस्कोप, पेरिस्कोप कैमरा है, जो एक तो पॉपअप की तरह, मतलब यहाँ से कैमरा तो यहाँ से निकल सकता है, यहाँ से निकलेगा कैमरा तो वो चीज़ें रिकॉर्ड कर सकता है, वो स्कैन भी कर सकता है, रिकॉर्ड भी कर सकता है, वीडियो भी बना सकता है। तो ये इसका मतलब ये मेन फंक्शन है। तो camera that popups, popups from its head and can be used to keep an eye on the home, मतलब घर की रखवाली करने के लिए उस कैमरे का यूज़ कर सकते हैं। और ये जो डिवाइस है वो वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, रिकॉग्नाइज कर सकता है फेसेस को, या म्यूजिक प्ले कर सकता है, वीडियो प्ले कर सकता है, deliver beer across the home, मतलब पूरी जो भी घर का रख रखवाली इसके द्वारा की जा सकती है। तो ये इस रोबोट का यूज़ है। बट इसके कुछ, इससे कुछ इशू हैं वो खड़े हो सकते, हो गए हैं। जो सिविल सोसाइटी हो रही है उन्होंने बोला है कि जो रोबोट है ना वो ना जो, जो ह्यूमन है उनकी प्राइवेसी को हट करता है, because ये इसमें कैमरा है, इसमें कुछ रिकॉर्डिंग करने का एस्पेक्ट, और ये इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, तो जैसे जो डेटा जो आ, जो, जो डेटा जो है वो जनरेट होगा, वो जो डेटा है वो अमेजन कंपनी है वो अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर, कर लेगी, ऐसा सिविल सोसाइटी जो सिविल सोसाइटी है उनका कहना है, ठीक है। तो ये जो डेटा है, अगर किसी, जैसे कि मान लें कि अमेजन साइट है, अमेजन एक ई कॉमर्स साइट है, तो वो अपने प्रोडक्ट को और ज़्यादा बेचने के लिए और ज़्यादा पकड़ने के लिए वो ऐसे डेटा का यूज़ करेगी, और जो इस घर में रहने हैं, तो जो इस घर में जो रहने वाले जो लोग हैं उनको टारगेट करेगी और उनको ऐसा, ऐसे प्रोडक्ट दिखाएगी जिनकी उसमें रुचि हो, ठीक है। तो ये उनका बोलना है। तो तो इसमें बोलना है कि to get Amazon get to fetch with Astro giving the company easy access to household. तो जैसे मैंने जो हिंदी में बताया वो इसमें इंग्लिश में लिखा है कि अमेजन कंपनी इस एस्ट्रो रोबोट का यूज़ करेगी, जो हाउस होल्ड है जिसके घर में ये रोबोट होगा उसको टारगेट करेगी और अपने प्रोडक्ट के जो एडवर्टाइज है उस घर के जो भी लोग हैं उनको दिखाएगी, ठीक है। So this going one step beyond the Alexa, जैसे मैं बोला ये एक स्टेप ऊपर है एलेक्सा से, which had access to vocal and sound until now. मतलब एलेक्सा में सिर्फ क्या था उसमें वो, वो साउंड के बेसिस पर वो वर्क करते थे, बट इसमें साउंड के अलावा इसमें कैमरा भी है, ठीक है, और ये चे-, और ये चल फिर सकता है, इसमें ये पहिए भी लगे हुए हैं, तो इस वजह से ये मूव भी कर सकता है पूरे घर में, जिससे ये पूरे घर की रखवाली कर सकता है आपकी एब्सेंस में, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। तो, तो जैसा हमारा पेपर टू होता है, तो पेपर टू में जैसे आता है ना कि रोबोट के बारे में टॉपिक्स लोगों, तो रोबोट के में अगर टॉपिक आता है एडवांटेज डिसएडवांटेज, तो इसी तरीके से इस वीडियो में ये बताया गया है। तो इसमें अगर इसके एडवांटेज देखें जाए रोबोट के, तो रोबोट्स के में इसमें पॉइंट है जो आप पेपर टू में यूज़ कर सकते हैं, ऐसे में भी यूज़ कर सकते हैं, आर्गूमेंट्स में भी यूज़ कर सकते हैं, तो ठीक है। तो इसमें पॉइंट्स हमें देखें एडवांटेज वाले प्रोजेक्ट जो पॉइंट्स हैं, तो ए-, एक पहला पॉइंट ये है कि robots can increase productivity, efficiency and quality and consistency. मतलब जो रोबोट्स, रोबोट की वजह से जो काम करने की जो प्रोडक्टिव है वो इंक्रीज हो सकती है, और जो एफिशिएंसी वो भी इंक्रीज हो जाएगी, क्वालिटी है क्वालिटी भी और ज़्यादा इंक्रीज होगी, और जो कंसिस्टेंसी है वो इंक्रीज होगी, रेगुलर होगी। ऐसा अगर यू जो कोई ह्यूमन फॉर्म, मतलब अगर कोई ह्यूमन करेगा तो वो एक लिमिटेड तक टाइम तक ही करेगा, तो इसकी वजह से जो प्रोडक्टिव है वो एक लिमिट हो जाएगी, लिमिट, उसकी लिमिटेशन आ जाएगी। बट रोबोट के मामले में क्या है, जब तक उसको एनर्जी मिल रही है तब तक वो काम करे। इसके अलावा robots can work in environment which are un-, which are unsafe for human, मतलब वो ऐसे एनवायरनमेंट काम कर सकता है जो ह्यूमंस के लिए अनसेफ होगा, अनसेफ होगा। इस वजह से ये रोबोट का एक एडवांटेज होगा। इसके अलावा several robots have been developed to aid with hospital staff to trying and janitorial service, मतलब ऐसे काफ़ी सारे रोबोट है जो हॉस्पिटल स्टाफ को हेल्प करते हैं। और इसके अलावा और भी रोबोट हैं जो एकदम एडवांस, जो जिनको एडवांस रोबोट बोलते हैं, वो मेडिकल सर्जरी भी करते हैं, तो इस चीज़ का भी याद रखना। इसके अलावा unlike human robot don't get bored, मतलब जो ह्यूमन है अगर किसी एक काम को कर रहा है बार बार कर रहा है तो वो बोर होने लगता है, बट रोबोट के मामले ऐसा कुछ नहीं है, वो एक काम को बार बार हर बार कर सकता है, same thing again and again, ठीक है। तो ये कुछ इसके डिस, ये कुछ इसके एडवांटेज हो गए। अब इसके हम डिसएडवांटेज देखते हैं। तो अगर इसके डिसएडवांटेज देखा जाए तो it create economic problem if they replace human. मतलब, मतलब ये है कि अगर जब रोबोट को हम इंट्रोड्यूस करते हैं तो जो ह्यूमन जॉब है वो कम हो जाएँगी, मतलब ह्यूमन जॉब के रिप्लेस में ये आ जाएगा, तो वो एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी इकोनॉमी में, ठीक है। Then इसके अलावा some industry are replacing human workers in specific role with robots, मतलब कुछ इंडस्ट्री हैं जो ह्यूमन के बदले रोबोट को रिप्लेस, मतलब रोबोट को ला रहे हैं जस्ट because उनका जो जो एक्सपेंडिचर है, जो एक्स्ट्रा लाइक अनएम्प्लॉयमेंट वाला हो गया या जो इंश्योरेंस वाला हो गया, वो कम हो सके। तो इसके चक्कर में जो इंडस्ट्री है वो रोबोट्स को ला रही हैं। Then robotics are completely program, मतलब रोबोटिक्स जो रोबोट्स होते हैं या जो मशीन होती हैं वो टोटल प्रोग्रामिंग होता है, मतलब उसमें सॉफ्टवेयर होता है डाल दे और वो वही काम करेंगे जो उसमें प्रोग्राम मिलेगा। बट ठीक है, तो in other words robot do exactly what they design, मतलब वो वही काम करेंगे जो इसके लिए वो बनी हुई है, जैसा वो प्रोग्रामिंग इसमें की गई। बट इसके अलावा और इसके अलावा वो उनके वो कोई भी ऐसा कुछ मतलब इम्प्रूव नहीं कर सकते कर सकती वो उस वर्क को, मतलब उस काम को। अगर किसी इम्प्रोवाइजेशन की ज़रूरत पड़ेगी वो सिर्फ ह्यूमन कर सकता है, बट ये मशीन नहीं करेगा। मशीन वही काम करेगी जिसके लिए जिसको वो कमांड दी गई है, ठीक है। तो इस चीज़ इस पॉइंट को भी याद रखना, ये इसका एक डिसएडवांटेज डिसएडवांटेज हो जाता है। Then next thing, then the initial investment to integrate robotics into your business can be significantly and heavy. मतलब इनिशियल फेज में अगर जैसे किसी छोटा मोटा बिजनेस है, अगर उसमें मशीन को या रोबोट को ला रोबोट को इंट्रोड्यूस करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। तो वही इसमें बताया है। तो मतलब इनिशियल फेज में जो हैवी जो इकोनॉमिक बर्डन वो ज़्यादा इंक्रीज होगा। इसके अलावा it also employee will require training to interact with new robotic equipment which normally takes time and financial output. मतलब जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको डिजिटल लिटरेसी कम होगी तो उनको ये ट्रेनिंग देने में टाइम भी लगेगा उनको, और जो न्यू रोबोटिक इक्विपमेंट उसको समझाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो it to so it take lot of time and also financial output, ठीक है। तो इस सो ये पॉइंट को याद रखना, ये डिसएडवांटेज में आ सक आ जाएंगे, ठीक है। तो इसका वे फॉरवर्ड हम देखें तो वे फॉरवर्ड ये बनेगा कि technological revolution propelled by artificial intelligence and machine learning ETC is the need of the hour to enhance efficiency, productivity and optimization across industry and sector. मतलब ये बोला है ये जो टेक्नोलॉजी जो टेक्नोलॉजिकल रिवोल्यूशन आ रहा है, जिस वो किसके फॉर्म में आ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, मशीन लर्निंग आ गया, ये एक तरह की ज़रूरत बन जाएगी आगे आने वाले टाइम में, because इससे एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी जो इंडस्ट्री है उनकी। तो ये मतलब हमें अडॉप्ट करनी ही पड़ेगी, इसका कोई भी सब्सटीट्यूट नहीं है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसको यूज़ नहीं मतलब, मतलब इसको मतलब अवॉइड ही करना है, तो इसी वजह से इसको हम अवॉइड नहीं कर सकते, बट इनको हम जल सीख सकते हैं, ठीक है। तो लाइक प्रीवियस इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, अब जो जो पहले के जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुए सेम इसी तरह के जो अब जो होने वाला आई है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन फोर पॉइंट ओ, जो जो आर्टिफिशियल जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेसिस पे है, and robotics may take a few but it likely to create job. मतलब जैसे कि हम पहले सोचा था कि कंप्यूटर आने पर जॉब कम हो जाएगी, बट ऐसा नहीं हुआ। उसके उसके मतलब ये हुआ जैसे हमने सोचा क्या कहा था कि कंप्यूटर आने पर जॉब लॉस हुआ, बट उसके बदले क्या हुआ और ज़्यादा जॉब क्रिएट हुई। सेम ऐसे ही है कि यहाँ भी हमने बिना रिजल्ट मतलब अभी कुछ इसको इंट्रोड्यूस नहीं है, हम पहले से अजम्पशन लगा रहे हैं कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स आने से जॉब लॉस हो जाएगी, बट इसका कुछ डिफरेंट रिजल्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो ये इसमें वे फॉर्म में बोला गया है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। तो इन सब पॉइंट्स को आप ऐसे में या आर्गूमेंट में यूज़ कर सकते हैं, तो ठीक है। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद एंड जय हिंद।